आप देख रहे हैं है रबाद यू स्टाट्टिव अपोजिशन पाकिस्तान की बड़ी कुश है जाहिर एक जग हसाई और एक पसपाई अज जग में एक हैडिंग में ने पड़ी तलर डेड़ सो को स्ट्राइश मुकाबे डालर तारीक की बिलंद सता पर स्ट्राइश मार्केट पिंडेक्स एट जीरो एव और पाइस कम होगी तकी सदार 166 पर बंद सोना मदीद महंगा हो गया अपोजिशन कोश होगी अपर हर अख़बार की अच्छिए लेकर मौब्य वतन पाकिस्तानी पाकिस्तान सी महबट तक था है पाकिस्तान की सलमियत को अपनी चांग से अज़े समशता है उसका दिल रो रहा है अपाकिस्तानी वादी के अक्से तो अस्नी परसुए है रपत पर अफास में ठी हुई है इस बुल्ट के लिए इस बुल्ट के लिए इस बुल्ट की तहरी अजादी के लिए आम आदमियों का बहुत बड़ा किरा रहे हैं और उप्रवानियों से पाकिस्तान वजूद है लेकिन इस बहुंगाली रूच पर हर आने वाला खुक्मराद ये कहता है के एक साबिक खुक्मराद उनकी वज़ा से उनकी वज़ा से पाकिस्तान जो है वो इस वक बड़ी मुसीमत में है हर आने वाला खुक्मराद अपनी जो है अच्छाईयां खुद गिनवाता है और जो कहता है मुझे तो विर्से में मिले बड़किस्वती से इस मुल्ट में हमेशा जागिरदारों का सरमायकारों का और स्टेपलिश्मेंट का कब्जा रहा है तो अब जो है मेरे पास मुक्तलिफ लिट्रेशर मौजूद है कि मौशी बढ़ाली कौन किता कसूर हुआ तारिखी दस्ताविजात के मुताबिक आजादी के बाद ही पाकिस्तान के मौशी हालाद ठीक नहीं रहे और ये एक बड़ा मेरा एक जबरदस तारिखी प्रोग्राम है न्यू जेनरेशन के लिए और मैं मुख्तलिफ लिट्रेशर से आपको बताऊंगा मगर ये भी हकीकत है कि मैशीत एतनी कमजूर नहीं थी जितनी आज है 1960 में एक अमरीकी डालर तीन रुपे के बराबर था जब पाकिस्तान ने बना था और हिंदुस्तान के पास तमाम चीज़ें दे आगे चल कर बताता हूं लेकिन 1960 में डालर तीन रुपे का था जो 1971 में खंगीर स्यासी हालात और मशर्की हालात के अलग होने की वज़े से साथ रुपे का हो गया यानि इस्ट एंड वीस्ट पाकिस्तान हुआ पाकिस्तान दो टुक्ड़ों में तक्सीम हुआ लेकिन फिर भी डालर साथ रुपे का था लेकिन मुआशी तोर पर फिर भी हम कदर मस्बूत थे हुट्टो साप के दौर हुकूमत तक हमारा कुल वेरुनी कर्स छे अरब डालर तक पहुँच चुका था जबके जिया में के दौर में हुट्टो साप के जिसे आपने उस शक्स ने जिसने पाकिस्तान के एटम बं की बनियाद रखी जिस शक्स ने पाकिस्तान के गरीब लोगों को जुबान दी जिसने 1973 का आइन लाया और पेश शुमार जलुफकार ली भुट्टो के कारना में थे उसे अपने फांसी पर चड़ा दिया जिसने पूरी दुनिया के मुसल्मान बादचाओं को पाकिस्तान में जमा किया जिसका ट्रीम था कि हम पाकिस्तान में इस्लामी बैग बनाएंगे और शायद यह उनकी फांसी का सबब ना उनके दोर में भी सिर्फ शे अरब डालर का कर्स था लेकिन जिया के दोर में एफ सिक्स्ट्रीम की खरीदारी एटमी प्रोग्राम की तकमील का कर्स और मुतेदे चोटे डेमो की तामीर के लिए ले जाने वाला कर्स कुल मिलाकर बारा अरब डालर ड़क पहुँच चुका था मैं आपके एक बात बता दू एक ऐसा मौका जब जनरल जिया उल्हक की तदार में आए और सोवियत यूनिन ने अफगानिस्तान पर कबज़ा किया और उस कबजे के नतिये में अमरीकानी स्पूर्ट की उन लोगों की जो रश्या के खिलाफ जब लड़ रहे थे और अमरीका पाकिस्तान के ओपर बहरबान हो गया और उसने बेतहाशा पाकिस्तान की मदद की अगर जैल जर्वाल्ड के जाटे तो उस वकत हम कर्जों की दलदल से निकल सकते थे आई अएमफसे आजाद हो सकता था आज मकम्ल तोर पर पाकिस्तान इस आईमफसे के जंड्रे में और उस टेम अगर जनरल ज्यावलक अमरीका से कहते हैं कि पहले हमारे कर्ज माफ करो और उसके बाद हम आपका साथ लेकिन ऐसा नहीं हुआ और अफगान वार के नतीजे आज हम देख रहें और हमारे अन्यावली नस्ट ने देखेंगी अफगानिस्तान की लोगों ने और पा हमारे अड़े एराक के खिलाफ इस्तमाल करो लेकिन हमारे कर्ज माफ करो कर्स माफ हो गए लेकिन पाकिस्तानी हुक्मरानों ने उस वक्त अपनी जेवे भरी स्टबलिश्मेंट ने लेकिन पाकिस्तान को कर्जों से आजाद नहीं कराया 1988 में 12 अरब डालर थी चलो लेकिन फिर उसके बाद ज्यावलक एक हवाई हादसे का शिकार हुए फिर 1988 से लेकर फिर जो है 1999 तक पाकिस्तान में जमूरियत रही दो मरतबा मियासाप को और दो मरतबा महतरमा बेदजीर पुट्टो को जो है वो इक्तदार में आने का मौका मिला लेकिन ये चारों हकुमतें कभी करने के बजाए इजाफा किया दिसंबर 1988 में मौतरमा बेदजीर पुट्टो के खियादत में आलमी इदारों से कर्ज के दो प्रोग्राम हासिल किये जिन से कर्ज में मजीद दो अरब डालर का इजाफा हुआ नवाशरी रिफ हकूमत नाइटीन नाइटीन नाइट सो पैकेज लियागी यो दोनों मुन्तकिब जमूरी हकूमरानों ने मजबूरी तोर पर ग्यारा साल में 26 अरब डालर का कर्जा लिया जब इनके दस सालों में चार अरब डालर के एक मौटर में के सिवा कुछ और नजर नहीं आता 1999 में मारिशल्ला तक पाकिस्तान पर बेरुनी कर्स का कुल हुचम 49 अरब तक पहुँच चुका था पाकिस्तान असल रख्यम की वापसी तो दूर की बाद पाकिस्तान सूद की अदाईगी के काबिल नहीं था 1999 के मारिशल्ला के बाद मुशर्ण दौर वा आगाज में पाकिस्तान को इक्तसादी पाबदियों को सामना करना पड़ा मगर 9-11 के बाद हालाद बहतर हो गए 99-2000 के अक्तसादी जायजे के मताबिक जनरल मुशर्ण अपने पैरिस कलब के साथ मौाइदा किया कंस्टोरियम को कर्जों के रिशुडिलिंग पर राजी किया नेज आलमी बैंक आईमेप के साथ मजाकरात के जरी पाकिस्तान को दीवाला होने से बचा लिया गया इस दोरान पाकिस्तान के सारे सूद अदा करके असल जर्व में बिसे भी पांच अरब डालर की वापसी होगी ये भी वो मौका था जनरल प्रवेस मुशर्ण को 9-11 के बाद अमरीका मजबूर हो गया था और वो अफगानिस्तान में दाखिल हुआ अगर पाकिस्तान उसकी मदद नहीं करता लेकिन जर्वेस मुशर्ण ने फिर भी पांच अरब डालर दिये लेकिन हम आई-फ-एम के शकंगे से वो चाहते अमरीका को कहते कि आप हमारे मुल्ट में से जो जो चीज़े जो तरसील जो हासलात लेना चाहते हम तब देंगे जब आप हमारे आई-फ-एम से कर्जे माफ कर और पाकिस्तान कर्जों से जनर्ल परवेज मुशर्ण आजाद हो जाता लेकिन उस दोर में इस्टबलिश्मेंट ने सियासतदानों ने कमाया और सिवाए अपनी जेवे कर्प्शिक की नजर हुआ पाकिस्तान मगरूज होता था सिर्फ पांच अरब 2008 में पाकिस्तान पर कर्जों का बोच कम होकर 34 अरब डालर हो गया 29 चौटिस लेकि 34 तो हो गया मैंने का कि अगर जनर्ल परवेज मुशर्ण अपनी मुफादात इक्तदार के इलावा अगर वो अमरिका पर सोर डालते तो पाकिस्तान आज अएमफ से आज़ाद होता तो मुखे और दोनों मुलटिस सर्ब्राओं की मुझूद की में पाकिस्तान को मिले जनर्ल जिया के दोर में लेकि फिर आगे हमारे आते हैं चेंपिन आफ डेमोक्रेट और उस वक्ड़ दोहजार पीस में मनसुवा भी बनाया गया थे जिसके मताविक पाकिस्तान मुलक के करदे चुका दे मगर कहानी उल्ट गई और उल्टी भी जनर्ल प्रफेस मुशरब थे जब उन्होंने एक एनारो किया एनारो की नतीजे में उनका ये था कि मुझे सदर मुमलकत में ताहयात रहूंगा मुझे अमरीका की स्पोर्ट हासल है कभी सोचा नी था तो उसके बाद आलमी तार्कतों की बदाल स्यासी जमातों के साथ एनारो हुआ और पाकिस्तान में जमूरियत लोट आई 2008 में पीपलिस पार्टी का दोर आगाज हुआ नई नवेली जमूरियत ने 7.2 अरब डालर का तारिकी पैकेज हासल किया 2008 से 2013 तक पीपलिस पार्टी के पांस सलों में बेरुनी कर्जा 34 अरब डालर से बढ़कर 69 अरब डालर तक जा पहुँचा पाकिस्तान पीपलिस पार्टी के दोर में 34 से 69 तक पहुँचा अंधुरुनी कर्जा 600 अरब से 6000 अरब से बढ़कर 12000 अरब तक मकरूज हो गया तक पहुँचिया लेकिन पीपलिस पार्टी ने पाकिस्तान को 31 अरब डालर का मकुरूस किया फिर उसके बाद 2013 में नून लीग आई जिसके दोर में बहरुनी कर्जा 69 अरब डालर से 95 अरब डालर पहुँचिया और अद्रूर ये कर्जा 19,000 अरब तक पहुँचा यो पाकिस्तान 30,000 अरब रुपे के कर्ज़े में टूब किया जिसे आप कहते हैं या अनवाज शरीफ साब या पीपलिस पार्टी लेकिन आप ये फर्क देखें कि 19 अरब से 95 अरब में अनवाज शरीफ कर्जा पहुचाया इस वक्त इमरान खान नहीं था और फिर 2008 से 2013 में 34 अरब से 69 अरब पर यानि कि जनाब पीपलिस पार्टी ने कर्स उचाए तो आप लिए कि दोनों जमातों के 10 साला दोर में मैं आपको बताता हूं कि जब ये अक्तिदार में आये थे तो उस वक्त 34 अरब डालर कर्जा था और जब इन अरब इस तदार छोड़ा पिचानवे तो फिर जो है 95 अरब डालर तक कर्जा पहुचा 34 पिचानवे इसाब लगा ये 50 परसट जैनि के पाकिस्तान में तारीख में सबसे ज्यादा कर्स मिया नवाज शरीफ ने लिया उसके बाद पाकि पाकिस्तान प्स चुका है और मैं आपको बता दूँ कि 1947 में हमारी आजादी का मराला अगर तारीखी नक्ते नजर से बाब कोई बामाना और फैसला कुन मौका था तो यही था कि हम इस वक्त उसलमे की आहमित और अधारा को समझते लेकिन हमारे जो हसूल आजादी थी उस तोरान भी यही था कि जब तक्सीर हुआ कि सरमायादारान नजाम की क्यादत बरतानिया से अमरीका की तरफ शिफ्ट हो जाए और फिर शिफ्ट हो गए जिसके नतीजा आज हम भुकत रहें लेकिन आप आप मुझे यह बताईए कि 34 अरब डालर से PMLN और पीप्लिस पा अज़ा पहुचाया और फिर बाईस साल से जिद्जायद में मुश्रूफ थे कहते थे कि मैं आईमेफ के पास कभी नहीं जाओंगा खुद कशी कर लूँगा और उन्होंने आईमेफ के हवाले पाकिस्तान कर दिया और चलो उनके दोर में जिनके दोर में 95 अरब डालर तक क क्लास कर चुका है कहाई गया डाक्टर असद उमर के जनाब इनकलाब लाएगा पाकिस्तान तो फ्स चुका है चीखे निकल रही है और इमरान खान साब आपके तो बहुत सारे वाईते थे के इन्वेस्टमेंट आईगी और पाकिस्तान में वो बेरुन मुल्क वो का गए प पाकिस्तानी जो पूरे कैनेडा की शेरियत तबाव सहलते चोड़कर पाकिस्तान आ रहे थे एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट आ रही थी इन्वेस्टमेंट चा रही है एक सो छे उन चलो ठीक है वो भी जो है उनको बरिल समा करार नहीं दिया चा सकता ना प्यमेलन को ना एक सुक्बरानों को और वोई जागिरदार तुल आपके साथ भी है वोई फिरदोस एवान आपके साथ भी है जो उनके साथ भी है वोई शामेमद कुरेशी आपके साथ है जो नून के साथ भी था वोई अफीश शेख उनके साथ है वो आपके साथ भी था वोई शेख काफ का कभी पीपी का तर्जवान कभी मुशर्ण तर्जवान वो भी आपके साथ, फिर कौन सी जएज आए, कौन सा नया पाकिस्तान आया, आप मुझे बताएए कि त्रेड़ सो रुपे से ओवर और आने वाला तुफान, मैं आपको बताता हूं, कि आने वाला इससे दौर होगा क्यों इसलिए कि इस मुल्ट में जागिरदार अना निजाम है और जागिरदार उन्निस सो संतारिस से लेकर आज तक इत्दार में इस्टबिश्मेट भी पाक्षरणस है और हिंदुस्तान में जागिरदार नहीं है उन्हें अपनी जमूरियत मस्बूत की हमारा दुश् लेकिन इस किसम के हालाथ वहां पैदा नहीं हुए हमारी एजुकेशन इस वर सिंड में एड्स का मामला है पूरे मुल्ट पाकिस्तान के वजिर आज़म को सिंड का दोरा करना चाहिए था सिंड पाकिस्तान का सुबह है कराची पाकिस्तान की मा है लेकिन वजिर आज़म प और अपुज़ असरफ एतजाज कर रही है बजाए सिन्द की मदद करने के तो सिन्द बड़ी बुरी तरीके से इस वक्त एड्स में हैपाटाइटिस में पानी का मसाइल वो दीगर मसाइल है लेकिन हम फस चुके कि अब सिन्द बड़ी बुरी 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 देकर कोई निजाम कोई निजाम निजाम नी बदला वो चेरे भी वोई पुराने वोई हैं वोई जागिरत्रीन है जो मुशर्फ के दौर में था वोई शेख रशीद है वोई अब्दलफीज है वोई मियाम हम्मद सुमरो है कौन से चीज़ बदली और इस वक्त अपुजिशन रुश है लेकिन नवाश्री पाकिस्टान प्रिप्लिस पार्टी वो भी जिम्मद वार है उसके इलावा वोई अम्पी अमेनेस इसम्बलिस में मौजूद है वो यह जिज़ान खान कहते थे कि मैं एमक्यों से इताद नहीं करूँगा लेकिन आप देखें माइनस सल्टाफ वाल का चाती से लगा लिया तो इस सुर्ट इतिहाल पाकिस्तान की खराब है और खराबी के जिम्दार पाकिस्तान में जागिर्दान निजाम है जब तक जागिर्दान निजाम पाकिस्तान होगा ये डेड़ सोनी तीन सो का डालर होगा तो मैं जब तक पाकिस्तान में जागिर्दार सरमायदार और स्टेब्लिश्मिंट का गटच जोड़े पाकिस्तान की मैंश नहीं कर सकती कि मैं एक वक्वा लेता हूँ उस वक्वे के बाद मैं आपको तुबारा हैदरबाद ड्यू स्टाट टीवी से पाकिस्तान के अंदर जागिरदाना नागिज़ जो का पाकिस्तान में जागिरदाना निजाम उसका खात्म जरूरी है उस पर प्रोगाम करेंगे आप देखते रहें यह हैदरबाद ड्यू स्टाट टीवी मिलते हैं एक वक्वे की बाद